हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय Hind. Welcome to my YouTube channel with new blog. तो दोस्तों, बारिश तो पूरे महाराष्ट्र में झमाझम झमाझम हो रही है और ख़ासकर 25 और 26 जुलाई को। Stay tune with my blog. Friends, इसी बारिश के बीच में मैंने इससे पहले ब्लॉग में बताया था कि बारिश आती है, हरियाली खुशहाली सब लाती है, पर हमारे साथ कुछ दुख भरे नगमे भी लेके आती है। जैसे बारिश आने के बाद बहुत सारी बीमारी होती हैं और उसमें एक जो बहुत ही डेंजर बीमारी बोल सकते हैं वो है डेंगू। डेंगू दोस्तों बहुत ही डेंजर है। हालांकि पिछले साल मैं भी इससे गुजर चुका हूँ, जब मेरा प्लेटलेट ट्वेंटी थाउजेंड आ गया था और मैं मुझे भी आईसीयू में जाना पड़ा, पर मैं एक दिन के अंदर मेरा रिकवरी होगी। पर हर किसी का आ, ये रहता है रिकवरी बॉडी का। पर इस बीच में मेरे दोस्त को मैंने इस डेंगू के कारण खो दिया। जी हाँ दोस्तों, मेरा ex army friend Satish Jamle, मुझे जब फ़ोन आया तो उनका मिसेस का फ़ोन आया तो मैं तो सोचा कि मेरे को चिढ़ा के जैसे बात करता है वैसे बात करेगा, पर आवाज़ जब स्पीकर से आई फ़ोन के कि भाई ऐसा ऐसा हो गया, तो सही में मैं तो एकदम मेरे तले ज़मीन में से मतलब मतलब कुछ बोल नहीं सकता उसके बाद। जब तक पता लगा कि एक्चुअल क्या हुआ तब तक बहुत लेट हो चुका था, क्योंकि ऐसे ट्रीटमेंट में बहुत फास्ट एक्टिविटी करनी पड़ती है। दोस्तों, अगर आप भी बुखार से गुजर रहे हो या ऐसा कुछ सिम्टम दिख रहा है तो प्लीज़ घर में डॉक्टर मत बनिए, घर में डॉक्टर मत बनिए और अपना ट्रीटमेंट तुरंत अच्छी जगह कराइए। और जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ, क्योंकि साथ में वो पीछे छोड़ जाता है फैमिली को और सबको। हालांकि बहुत वेल सेटल था, बहुत ही मतलब टैलेंटेड था और उसने अपने आगे का फ्यूचर का ना बहुत अच्छा प्लानिंग किया था। मैं पिछले साल ही उसके घर जाके आया था। बहुत दुख भरा काम हो गया। वहीं एक ऐसा कलीग है जिसने मेरे ख्याल से 35 साल से नीचे भी नहीं होगा, 35 साल भी नहीं होगी, उसने 35 साल में अपनी एंजियो एंजियोग्राफी करा ली। <laughs> तो लोग, कुछ लोग कितने कॉशियस है। मुझे उसका फ़ोन आया कि सर मुझे लेफ़्ट साइड में दुख रहा है। मैंने बोला कुछ नहीं यार, नॉर्मल पेन वगैरह होगा, तू एक काम कर, तेरा रूटीन क्या है? तो उसने बोला सर मैं दिन भर गाड़ी चलाता रहता हूँ और बाकी कोई हलचल नहीं। मैंने बोला ठीक है भाई, तेरा शायद कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया होगा। और वो माना नहीं, पर उसने अपना एंजियोग्राफी 35 साल की एज में मतलब करा दिया उसने, पर निकला क्या, कुछ नहीं, ही इज़ ओके. पर किया उसने, पॉजिटिव स्टेप लिया, बहुत अच्छा किया उसने, गया हो, क्योंकि मन में उसकी शंका नहीं रही कि भाई मुझे आ, कुछ हो तो नहीं रहा है। तो हमें कॉशियस रहना चाहिए। फ्रेंड्स, आपने मेरे पिछले कई ब्लॉग में देखा होगा कि मैं एक बार शताब्दी ट्रेन में गुजर रहा था, गया था किसी काम से, उसके बाद बॉम्बे भी गया था। इन शॉर्ट्स में भी छोटे क्लिप्स डाले थे। हालाँकि मैं किसी खास मकसद से गया था, मकसद कामयाब हो गया है, उसके बारे में मैं आपके अगले कई ब्लॉग के बाद मैं आपको इसके बारे में ज़रूर ब्रीफ बताऊँ, क्योंकि वो ज़रूर बोलना बहुत ज़रूरी है, लोगों को अवेयर करना बहुत ज़रूरी है, समझाना ज़रूरी है, सब चीज़ करना ज़रूरी है। पर इस बीच में जब मैं 25 तारीख को झमाझम बारिश में निकला था बॉम्बे के लिए, तो मुझे भी यकीन नहीं था कि मैं बॉम्बे पहुंच पाऊँगा या नहीं पहुंच पाऊँगा, क्योंकि बारिश बहुत ज़बरदस्त हो रही थी। और अब बिलीव कीजिए, हम घर से तीन बजे निकले हैं, तीन बजे निकले हैं और बॉम्बे का रूट है, हाईवे है और कुछ नहीं दिख रहा है। हमने क्या किया, मैंने ड्राइवर को बोला बाबा बाकी कुछ मत कर, जो मैं बोल रहा हूँ वो कर। हमने पकड़ी एक दूसरी बड़ी गाड़ी, मतलब बड़ी गाड़ी मतलब हमारी कार थी और आगे हमारी बड़ी एक गाड़ी लॉरी चल रही थी, जिसमें आ, जो आ, कुछ पट्टी जैसे लगती है ना जो दिखाता है, मतलब उसको क्या शब्द का नाम नहीं आ रहा है मेरे को, तो वो उसको हाईलाइटर जो उसको देख के हम आगे बढ़ते रहे, आगे बढ़ते कम से कम नहीं भी तो 50 किलोमीटर हमने उस गाड़ी का पीछा नहीं छोड़ा, जब तक कि हम लोग सेफ लाइट वाले एरिया में नहीं आए। एक छोटा सा मैंने वीडियो लिया, मैं बोला मैं आप लोगों को भी दिखाता हूँ कि मतलब बहुत ही अच्छा क्लिप है। मतलब ऐसे कुछ अगर लाइफ में कुछ प्रॉब्लम होती है तो हमने अपने मतलब आइडियाज़ यूज़ करने चाहिए, पर आइडिया अच्छे होने चाहिए। स्टे ट्यून।
अरे भाई उसको रिफ्लेक्टर बोलते हैं रिफ्लेक्टर।
देखा दोस्तों, समझदारी का काम, हमने वो गाड़ी का पीछा नहीं छोड़ा। और इसी बीच में बॉम्बे में या पूना में हर जगह बारिश बहुत हो रही है, इतना पानी बरस रहा है, इतना पानी बरस रहा है, फ्रेश वाटर पर पानी हम क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहा है, इतना बह के जा रहा है, पूरा पानी समुद्र में जा रहा है। सही में देख के तो मुझको ऐसा फीलिंग होता है, पर क्या करूँ, मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मैं तो ना मुट्ठी भर पानी लेके करूँगा उसका क्या। पर सही में सरकार ने सोचना चाहिए कि पानी को कैसे सेव करें। जो छोटी-छोटी नदियां हैं जो अभी उफान में चलती है, उनको बड़ा करें, गहरा करें, ताकि पानी जमा रहे कुछ दो तीन महीने।
सरकार को सोचना चाहिए इसके बाद। तो दोस्तों, इस छोटे से ब्लॉग को यहीं ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Until then good bye.